ग्वालियर पुलिस ने सोमवार को सट्टे बाजी के आरोप में दो युवकों को किरफटार किया था। कुछ भी बोलने से वो बच रहे हैं। पुलिस के मताबिक पूचताच के दौरान रात करीब साड़े नौ बजे सोनु नाम के आरोपी को उल्टी हुई। उसके बाद आनन फानन में पुलिस सोनु को लेकर जया रोग्य सिकित सालय के ट्रॉमा सेंटर पहुची। जहां नब्स टटोलते ही डॉक्तर्स ने सोनु को मृत घोशित कर दिया। इस मामले में एसपी ने ततकाल जिला एममसत्र नहयदीश को पत्र लिख कर नयाएक जांच कराने का आग रह किया है। थाने इंदर गंच के तीन आरक्षा के दो व्यक्तियों को लेकर आये थे और यह सूचना मिली थी कि यह सट्टा खेलते खिलाते हैं। थाने लाके इनसे पूश्ताच की जा रही थी। उसी दोरान एक व्यक्ति जो है उसको कुछ घवराट लगी। नीचे आके उसने पानी पिया उल्टी की और उसकी ज्यादा तवियत खराब हो गई तो उसको जेच हस्पताल ले गए और जहां उसको डॉक्ट्रों ने म्रत घोषित किया। चुकि ये दो ढ़ाई घंटे के करीब पुलिस की कस्टडी में रहा है अता इस पूरे घटना क्रम में माननिय जिलाय उमसत्य नियाईधीश महोदे को पत्र लिखा जा रहा है लिख दिया गया है और नियाईक जाच निया मनुसार इसमें की जाएगी और जाच उपरांत ज पुलिस महकमे में हडकंप मच गया है साथ ही ये भी संदेह जताया जा रहा है कि सोनु की मौत पुलिस की पिटाई की वजहे से हुई है आपको बता दें कि मृतिक सोनु के एक बेटा और एक बेटी है और उसके पिता गोपाल दास अपने छोटे बेटे मोनू के साथ रहते सोनु की मौत के बाद मोनु भी इस मामले में कुछ बोलने से बच रहा है सट्टे के आरोपी की पुलिस कस्टेडी में हुई मौत को पुलिस अधिकारी भी संदिक्द मान रही है फिलहाल शब को पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया गया है पोस्ट मौटम रिपोर्ट के बाद ही मौत की असली वजह का पता चल पाएगा